नमस्कार। INDIA इंग्लैंड के बीच बहुत दिलचस्प मुकाबला चल रहा है। 20 ओवर तक तो इंग्लैंड की टीम पूरी मजबूत स्थिति में नजर आई, लेकिन भारत को पहली सफलता मिली है 160 रन पर तेईसवें ओवर में और बहुत बड़ा विकेट जैसन रॉय का भारत लेने में कामयाब रहा। कुलदीप यादव गेंदबाज थे और कैच लिया है Ravindra Jadeja ने। Sir Jadeja ने कैच लिया, एक बेहद शानदार कैच जो कि लॉन्ग ऑन पर लिया गया जाडेजा की तरफ से। बहुत बड़ा विकेट था क्योंकि जैसन रॉय बहुत धुआंधार पारी खेल रहे से खेल रहे थे। सत्तावन गेंदों पर छियासठ रन बना चुके थे और दो छक्कों के साथ साथ चौके भी लगा चुके थे। मेरे सहयोगी अभिषेक मेरे साथ मौजूद है। अभिषेक, जैसन रॉय का विकेट कितना बड़ा विकेट है?
देखिए, जैसन रॉय का विकेट मैं तो कहूँगा कि आ, इंग्लैंड के लिहाज से काफ़ी बड़ा विकेट है, क्योंकि जैसन रॉय वो खिलाड़ी हैं जिन्होंने इंग्लैंड के लिए काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया है इस विश्व कप में शुरुआत के मैच से ही अब तक। आ, बाकी जो खिलाड़ी हैं अच्छा कर रहे हैं, मॉर्गन अच्छा कर रहे हैं, बटलर अच्छा कर रहे हैं, लेकिन उस फॉर्म में नज़र नहीं आए हैं सभी खिलाड़ी। जैसन रॉय आज भी शुरू से ही काफ़ी अच्छा खेल रहे थे। आप देखिए जोनी बेयरस्टो थोड़े से लड़खड़ाते नजर आए शुरुआती ओवर्स में, लेकिन जैसन रॉय ज़बरदस्त एकदम बल्ले पे उनके पे गेंद आ रही थी। एक शुरुआती ओवर्स में एक इनको ज़रूर एक कहें तो जीवनदान मिला था, लेकिन ये विकेट फिर दूसरी एक इस चीज, इस चीज़ को एक और देखिए, क्योंकि ये जो कैच लपका है ये जडेजा ने लपका है, और जडेजा किस खिलाड़ी की वजह से अंदर आए हैं? केएल राहुल की जगह। केएल राहुल जो हैं वो इस विश्व कप में दो कैच छोड़ चुके हैं, तो इस चीज़ को देखिए, क्योंकि केएल राहुल अच्छी वैसे फील्डिंग अच्छी करने के लिए जाने जाते हैं, लेकिन टीम सोचती है कि क्योंकि इस विश्व कप में और कैच लपक नहीं पा रहे हैं तो जडेजा एक अच्छे फील्डर हैं, उस लिहाज से उनको टीम में लिया। लॉन्ग ऑन पर कुलदीप यादव की शानदार गेंदबाजी थी। कुलदीप यादव जोड़ियों को तोड़ने में माहिर हैं, अच्छी विकेट लेते हैं, तो कुलदीप यादव की स्लो गेंद थी, आ, विकेट की दरकार थी Team India को, और जो जिस तरह का कैच है एकदम कहें तो कहें तो मैच यहां से बदल सकता है।
फंस गए फंस गए जैसन रॉय। बदल सकता है अगर Team India चाहे तो, और गेंदबाज इसी तरह गेंदबाजी करते रहे तो। बड़ी बात यह कि जॉनी बेयरस्टो अभी क्रीज पर मौजूद थे जब जैसन रॉय आउट हुए, तब तब तक जॉनी बेयरस्टो ने धुआंधार पारी खेली है। उन्यासी गेंदों पर नब्बे रन जॉनी बेयरस्टो बना चुके थे। जैसन रॉय उनका साथ दे रहे थे और बखूबी उन्होंने अर्धशतक भी लगाए थे। चिंता का विषय ये था कि जैसन रॉय अपने पुराने फॉर्म में नजर आ रहे थे, लेकिन इतना बड़ा विकेट निकाला है कुलदीप यादव ने, जिसका असर आने वाली पारी पर, इंग्लैंड की पारी पर जरूर दिखेगा। क्रिकेट अपडेट्स के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ। फिलहाल नमस्कार।